Hi hello and welcome to our YouTube channel. मैं मनु हूं। कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों? स्वागत है आपका एक और एपिसोड के रिव्यू में। थोड़ा सा चेहरे से थका हुआ सा लग रहा हूँ because आज बहुत सारे इंटरव्यूज दिए थे मीडिया वालों को, तो थोड़ा थक गया हूँ बोलते बोलते, गले से चिल्लाते चिल्लाते। पता है, मैं मेरी सारी मीडिया को यही चीज कह रहा था कि शो फ्लैट है, शो फ्लैट है, शो फ्लैट है। आपके पास मैं रिव्यू करने के लिए जब भी आता हूं तो हमारे पास मुद्दे होते हैं, उस एक घंटे के जेस्ट को हम लोग बारे में चर्चा कर लेते हैं और मैं भी बहुत ज़्यादा जज हो जाऊंगा आप लोगों से, इसीलिए मैं किसी की पर्टिकुलरली बुराई नहीं कर रहा होता हूं। मगर इंटरव्यूज़ में मुझे कहा ही ये गया था कि आप बताएं पर्टिकुलरली एक एक के बारे में। शो फ्लैट है, आज BIGGBOSS ने भी अनाउंस कर दिया। अब आप समझ रहे होंगे चैलेंजर्स को क्यों ले जाया जा रहा है, कि शायद वो कुछ कर लें, शायद वो शो के अंदर कोई कंटेंट दे दें, because इन लोगों ने मोटे मोटे पैसे लेकर के और सब कुछ खराब कर दिया। फ्रैंकली सेइंग, सब कुछ खराब कर दिया। मतलब BIGBOSS को लिटरली ये दिखाना पड़ा कि ये लोग कर क्या रहे हैं। सी, अब हम इसके पीछे जाते हैं, इसकी क्रोनोलॉजी के पीछे जाते हैं कि ऐसा हो क्यों रहा है। देखिए, कविता जी कितनी बुरी है बाद में बात करेंगे, लेकिन कविता जी की पहले सही तत्वों के बारे में बात करते हैं कि हो क्या रहा है इसके अंदर। कविता जी ने कहा कि आप लोगों ने मिलकर के किसी एक को विलन बनाने के चक्कर में शो को ठंडा कर दिया। अब मैं समझाता हूं ये कैसे है बात। कविता जी अपनी बात को रख रही हैं, उल्टी सीधी टेढ़ी आड़ी कैसी भी। अब आप लोगों ने, सब लोगों ने मिलकर के उससे बात करना छोड़ दिया। Nikki tamboli के बिना कोई नहीं था जो उससे बात कर रहा हो, तो वो अकेली कहीं कोने में पड़ी हुई थी, ना उससे कोई बात करने वाला कविता से। थोड़ी बहुत अगर वो कर रही थी तो बाकी के लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी। सेम चीज पवित्रा पूनिया के साथ हुई। पवित्रा पूनिया को थोड़ा सा एजाज से दूर होते ही उसने भाव खाए, चाहे कुछ भी किया, हल्का सा वो डल पड़ी और डल पड़ने के बाद वो चली पड़ी। आज कविता जी चल पड़ी। बेसिकली इस घर के अंदर ये भी चीज कही गई कि वो सेब काट रहा है बैठ के। आपको मुझे मेरे सारे इंटरव्यूज देख लेना, आपको कहीं ना कहीं दिखेगा, हर जगह पे मैं यही कह रहा हूं कि ये लोग ढीले हैं, धूप खा रहे हैं, सेब खा रहे हैं, धूप खा रहे हैं, बाहर बैठ के सन टैन में पतले पतले पराठे बना के धूप खा रहे हैं। अब यहां पर जो बोलता है वो नंदनीय अपराध करता है, दंडनीय अपराध करता है, नंदनीय हरकतें करता है, तुच्छ सोच रखता है, छोटी सोच बताता है, लो स्टैंडर्ड बिलोंग्ड है। वो बताता है कि वो आया कहां से है, ब्रेनलेस ब्रेन हेडेड चिकन्स, पता नहीं क्या क्या बताता है अपने बारे में वो, तो वो बेवकूफ है। एक बार के लिए कविता जी और निक्की को घर से निकाल देते हैं। आप समझिए, टॉप फोर करना है ना BIGBOSS को। निक्की को और पवित्रा और इसको, पवित्रा चली गई, निक्की को और कविता जी को घर से निकाल देते हैं। अब घर के अंदर बच गए eijaz khan, जिससे कोई बात नहीं करता। eijaz khan करना चाहे तो भी नहीं करता। eijaz khan अपने जोन में अलग रहता है, वो अलग थलग पड़ा है बस, अलग, उसका तरीका भी अलग ही है, अलग, एजाज अलग हो गया। राहुल लिमिटेड बोलता है, कम बोलता है। अगर जैस्मिन का कोई बात चल रही हो रुबीना जी के साथ और बीच में बोलता है तो उसको मंथरा बोल दिया जाता है, तो वो भी नहीं बोल सकता है, तो चलिए वो भी शांत रहेगा। अब बच गए पीछे जैस्मिन, अली, मैडम, रुबीना जी और हस्बैंड। अब अली और जैस्मिन के पास बहुत बातें करने को अपने आप में, वो लोग दोनों जने कर लेते, राइट। या फिर जैस्मिन इनके ग्रुप में थी पहले तो इनके साथ रह लेती। तो बड़ा शांत सा, प्यारा सा, बढ़िया सा माहौल बना हुआ है। ये कह रही है बार बार रुबीना जी कि ये हमारे लेवल के नहीं है, इनका स्टैंडर्ड नहीं है कि हमसे बात कर पाए। They people are not like our, they people are not of our levels, हमारे लेवल के नहीं है ये लोग। They are not deserving a proper conversation. ये घटिया हैं, ये गिरे हुए हैं, ये हमारे बराबर ही नहीं है। हिम्मत है तो सामने आकर बोलो, जब कोई सामने बोलता है तो मुंह के इतना पास मत आओ, मुंह के दूर जाओ। मतलब एक फीता पकड़ाओ और रुबीना जी को फीते से वो दूरी नापेंगी, फिर शब्दों का उच्चारण नापेंगी, फिर उनके बाद में वो पहले एक प्रोसेस फिल्टर होने के बाद सेकंड प्रोसेस अभिनव के पास जाएगा, सर ये हम आपकी बीवी को कहने वाले हैं, क्या पता कह दें बताओ तो, फिर वो उसको अप्रूवल देगा, अप्रूवल में से वो छांट छूट करके एक व्यंजन निकाल करके एकदम प्योर वेज आपके सामने डिलीवर कर देगा। ये आप दे सकते हैं सामने वालों को। बहुत लोगों को अच्छा लगा होगा कि रुबीना जी ने जिस तरह से आज स्टैंड लिया, फाइट की, मजबूती से बोली, I loved it. मुझे भी बहुत मजा आया उनका सब कुछ देख करके। क्यों भाप रही थी कविता जी कि अभिनव बार बार ये कोशिश कर रहा है कि उनसे झगड़ा हो? क्यों निक्की को वो अकेले में बोल रही थी? क्या पता उनको फील हो रहा होगा। और हमने देख भी लिया कट में कि वो दोनों बात कर रहे थे कि ये लोग सिर्फ पर्सनल्स पे जाते हैं वरना ये जाते नहीं है। किस बारे में बात कर रहे हैं? उनकी ऊटी या मनाली या हांगकांग या दुबई की ट्रिप के बारे में पूछे लोग उनसे कि किस तरह से आप पहाड़ों पर चढ़ते थे और नीचे उतर जाते थे, या फिर पराठे सेकने का राज्य कहां से शुरू हुआ, राज क्या पूछे। तो बॉस इस शो के अंदर एक्चुअली कुछ नहीं है। इतने दिनों से मैं इसकी टीआरपीस के बारे में कभी डिस्कस नहीं करता, शो के आगे पीछे कुछ नहीं बोलता। फ्लैट है लोग, फ्लैट। टास्क हो रहा है, फिनाले टास्क हो रहा है, बोलने का टास्क है। वहां पर कविता जी ने बोला, एजाज ने उसको चुप करा दिया, फिर वो बोलना ही बंद हो गई क्योंकि लोग बोलते ही नहीं है। कल के टास्क को अगर मद्देनजर रख के बहुत ढंग से सोचा जाए, अगर कविता और Nikki tamboli को निकाल दिया हो तो फिर तो टास्क था ही नहीं, क्योंकि बाकी सब तो दोस्त हैं आपस में, बाकी सबको तो बाहर की सोचनी है। थोड़ा बहुत राहुल बोलेगा तो राहुल मंथरा है। तो भाई ये कुछ अलग तरीके का शो चाहते हैं और वो अलग तरीके का शो बन नहीं सकता। Jasmin bhasin को ले दे करके एजाज एक सॉफ्ट टारगेट लगता है, वो उसको घुमा फिरा के पकड़ लेती है, फिर बाद में उससे सॉल्यूशन करने चली जाती है, फिर वो सॉल्व नहीं होता है तो फिर वो उसके गले पड़ जाती है। जब मौका मिलता है उसको कि अब अपन को ये करना है तो वो कर लेती है। अली की वजह से मैनेजमेंट बहुत प्यारा था, अली की वजह से चीजें बैलेंस थी, वो उतना कुछ नहीं कर रही थी जो ज्यादा लेवल पे खराब हो जाए। लेकिन अब कल से उसने एजाज पकड़ लिया आज से, मतलब उनका वाला कल और हमारा वाला आज और हमारा वाला आने वाला कल। अब उसने एजाज पकड़ लिया, अब वो एजाज को ले दे करके पकड़ रही है, एजाज को कुछ भी बोल रही है। भाई साहब ये सेटिंग बैठ ही नहीं सकती। चलिए दोस्तों एक अच्छी बात भी करते हैं कि कौन कहता है लड़कों के अंदर मोहब्बत नहीं होती है। अली ने दिखा दिया कि क्या मोहब्बत होती है। सुपर यार, मतलब लड़के ने क्या बातें कही है, लड़के ने खुद ने कसम नहीं ली और उसके सर पे हाथ रख के कसम दी है और कहा मैं तेरे लिए यहाँ आया था। भाई तू तो आज मतलब शाहरुख खान था आज का, तू मतलब खेल कर दिया तूने, मजो खड़ो कर दो है लड़का तूने। बहुत जबरदस्त तरीके से, अ, अपनी बातों को सामने रखा अली ने, बहुत अच्छा बोला अली। अली चला गया घर से बाहर। जैस्मिन को बहुत दुख था, जैस्मिन के अंदर पेन था, ये लोग मुझे टारगेट करेंगे, ये लोग मुझे तंग करेंगे, ये लोग मुझे बहुत परेशान करेंगे। तब मुझे भी लगा कि यार आपको टारगेट करेंगे, मगर आपने ही पहला टारगेट eijaz khan को बना दिया संचालक कोई। आप कैमरा पकड़ के उससे बात कर रही थी, हाँ एजाज, हाँ एजाज, भोले बनते हो, ये बनते हो, वो बनते हो। जब आप कॉम्प्रो करने के लिए एजाज के पास गई तो एजाज ने कहा वो मेरे साथ नहीं, एक बच्चे के साथ हुआ था, आप मेरे से मत बात कीजिए इस बारे में। यानी जैस्मिन ने भी कुछ कहा है जो हमने इतना ज्यादा बार देखा नहीं है, यानी जैस्मिन ने भी उसको कुछ कहा है, यानी उसको उम्मीद उससे तो है कविता जी से, मगर जैस्मिन से नहीं है। पैरेलली वहीं पर कविता जी की बात करते हैं, कविता जी करें तो गलत, ना करें तो गलत। अब भैया वो लड़की बोल रही है, बोल रही है, बोल रही है, बोल रही है, वो कह रही है कि आप लोगों ने शो ठंडा कर दिया है, बर्फ की तरह ठंडा कर दिया है, ठंडी हो तुम, ठंडा है तुम्हारा पति, अभी बता दूंगी, अभी बोल दूंगी, बाहर निकल जाऊंगी। अरे भाई क्या करें, वो BIGGBOSS को कह रही है BIGGBOSS आप अगर आदेश करें तो मुख्य द्वार खोल दीजिए, मैं खुद बाहर चली जाती हूँ, क्योंकि आने वाले चार दिन भी इनसे कुछ नहीं होना है और वो फॉर श्योर है नहीं होना है। अब ये चली गई तो बिल्कुल नहीं होना है। निक्की पहले उनकी परवाह करते हुए पीछे पीछे बोल रही थी, उनके जाते ही निक्की ने भी फ्लिप मार लिया, अजीब सा फ्लिप मारा, दो मिनट पहले दोस्त, दो मिनट पहले
अरे ये कैसे बाहर जा सकती है, ये तो गलत है।
भाई निक्की आप मुझे पसंद हो शो के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन आज अपने एक दोस्त को इतनी आसानी से जाने पर थोड़ा सा गलत था यार। खैर अब घर में कुछ करने को नहीं है। राहुल ने आज एक अच्छा सीन दिखाया जहां पर वो पूछ रहा था पाद कितने प्रकार के होते हैं, वो उसने निक्की से पूछा, वो हमने इस बारे में देख लिया भैया कितनी तरह के पाद होते हैं। फिर वो बेवड़ा बन गया थोड़ी देर के लिए। भाई इनके साथ इनका कुछ नहीं है पर्सनल, मतलब कविता अब घर में इतने कम लोग हैं, ले दे करके आपको बात अगर रुबीना और अभिनव से करनी है तो आप में डिसिप्लिन, मैनर्स, उसने ये भी कहा टीचर बन जाओ, मतलब घर का हर आदमी, हर रिव्यूअर, यानी मैं और मुझ जैसे और लोग दो चार, सब लोग अगर इसको टीचर कह रहे हैं, अंदर लोग टीचर कह रहे हैं, फिर भी अगर आप लोगों को नहीं लग रहा है टीचर की तरह बिहेव कर रही है तो भैया मैं तो समझ में मेरे नहीं आ रहा कि मतलब ये कैसे टीचर नहीं है भैया। मतलब क्या करना चाहिए, बेसिकली करना क्या चाहिए, इन दोनों से क्लास सीखी जाए। भाई साहब मैं तो BIGGBOSS को रिक्वेस्ट करूंगा कि BIGGBOSS अभिनव जी को तो आप चलता करो, शायद शो में जान आ जाए। अली चलो अपनी गलती से चला गया, टाइम की वजह से चला गया, इतना बड़ा लेजी जेस्चर दिखाया BIGGBOSS ने कि क्या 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 कर रहे हैं। जैस्मिन का एक छोटा सा वो सोने वाला झूठ भी दिखा दिया, खैर वो तो चलता है, वो तो मजाक थी, मगर Nikki tamboli को इससे भी लगा कुछ करना चाहिए। निक्की कह रही है मैं तुम लोगों जैसी थी नहीं, तुम लोगों के साथ आकर के, तुम लोगों के साथ रह रह करके मैं ऐसी हो गई, बाकी मैं तो बहुत ज़्यादा करंट वाली होती थी, मैं बहुत तेज होती थी, पता नहीं मैं कैसे ढीली पड़ने लग गई। क्योंकि आप क्या करोगे, आप कुछ करोगे तो आप हाथों हाथ जज हो जाओगे कि आप गलत हो, आप बदतमीज हो, आप बुरे हो, आपको मैनर्स नहीं है, आप पता नहीं कहाँ से आते हो। हेडलेस चिकन कहा था उन्होंने उसको, हेडलेस चिकन कहा था, वाहियात औरत का था, बेकार औरत का था, घटियापन का था। मैं कविता जी के बारे में रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि कविता जी ने तो दस गुना गंदा कहा था, कविता जी को डिजर्व भी करता है, कविता जी बोल भी सकती है। चीप कहा था, लाफा मार दूंगी जब कविता जी ने कहा तो पीछे से आ, पलट करके अभिनव ने ये भी कहा तेरे दूंगा लाफा चक्कर आएंगे तेरे को। तो बोलते आप भी हो, मगर आपके दिमाग के अंदर शो घूम रहा है, खसियानी बिल्ली खंबा नोचे और थूक कर चाटेगी, अब वापस शो के अंदर आएगी, क्योंकि आपके माइंड में शो घूम रहा है, इसलिए आप ऐसी कोई गलती रिपीटेड मोड में चला करके खुद नहीं बोलते हो, पर किसी के कहने के बाद कर देते हो। तो सिंपल है दोस्तों, बहुत ज़्यादा क्लियर है। एजाज ने स्टार्टिंग में रूल्स बताने चाहे, एजाज ने समझाना चाहा, लोगों ने उसको वहां रोक टोक करने की कोशिश की, वहां पर भी जैस्मिन ने कहा, वहां पर भी राहुल ने कहा, वहां पर भी कविता जी ने कहा, अगर कोई कह रहा है तो उसको रोक देते हो और नहीं कह रहा है तो उसको तंग कर लेते हो। भाई साहब इन लोगों ने अपने अंदर एक पता नहीं एक अजीब सा ही कुछ घुमा फिरा करके लपेट लपेट के पता नहीं क्या बना रखा है। बाद में निक्की कहने लग गई कि शो से बाहर हो जाना चाहिए तुम दोनों लोगों को, तुम दोनों अजीब हो, ये हो वो। भाई साहब ये अत्यंत ढीले हैं, अत्यंत ढीले। BIGBOSS ने इनकी भयंकर इंसल्ट की। मैं उम्मीद करता हूँ कि शायद हम लोग अंदर जाएं, जाकर के हम शो को बेहतरीन करें, आप लोग हमारा सपोर्ट करें। शो के अंदर क्या देखना चाहते हो यार, क्या देखना चाहते हो? युग आया, वो जो एक ऐड आ रहा है पीछे से कि युग खड़ा है, शादी में बैठ रहा है, कमरिया तोरे लापा लोप, और एकदम खड़ा हुआ और माला पहना दी एक लड़की को। फिक्शंस में चलता है सब कुछ, रियलिटी तो कुछ और ही होती है। कविता जी कहती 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 मुख्य द्वार से बाहर चलेगी। मैं तो कह रहा हूँ गलत बोली, गंदा बोली, बेकार बोली, जो भी बोली बोली, लोग तो बोलना ही नहीं चाहते, धूप खा रहे हैं इतने बड़े घर के अंदर। मैं तो हंड्रेड परसेंट शर्त लगा करके कह रहा हूं शायद अभिनव ने पूरा घर भी नहीं घुमा होगा इतने दिनों में, बट क्या कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों मेरे अकॉर्डिंगली आज का रिव्यू। हो सकता है कई लोगों को अच्छा ना लगे, कई लोगों को बुरा लगे, पर मैं मुझे रुबीना जी से कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब रुबीना जी से हाथ ऊपर करके ऐसे बैठ के और BIGBOSS की बात को सुन रही थी, वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। मैं, मैं इसमें बटरिंग करके या इसको क्लियर नहीं कर रहा अपनी बातों को, मैं आपको सिर्फ ये समझाना चाह रहा हूँ कि खूबसूरती अपनी जगह पर है। शो के लिए लॉयल्टी होनी चाहिए। मोटे मोटे पैसे लेकर के बढ़िया बढ़िया अमाउंट्स के साथ में अंदर गए हो, फैंस इतना आपको चाहते हैं, इतना प्यार करते हैं, आप अगर कुछ करोगे ही नहीं, कुछ बोलोगे ही नहीं, शो का हिस्सा ही नहीं बनोगे, सेफर खेलोगे, क्योंकि दो चार पाँच करोड़ ऑडियंस आपकी पॉकेट में ऑलरेडी पड़ी है, आपको ट्रेंड में ले आती है, आपको बड़ा बना देती है। अगर कुछ करोगे ही नहीं तो ये वाला शो तो बोर हो रहा है ना यार। शक्ति में तो राइटिंग आ रही थी कि आज क्या करना है, आज क्या बोलना है, बाकी के सारे शोज में राइटिंग आती है, इसमें तो राइटिंग नहीं आ रही ना। तो आपको इतनी सी बात तो समझनी पड़ेगी कि आप इस शो के लिए ऐसा कंटेंट दो, कुछ ऐसा करो कि लोगों को मजा आए आपको देख करके, वैसा आप नहीं कर रहे। चलिए दोस्तों, ये था मेरे अकॉर्डिंगली आज का रिव्यू। हो सकता है मेरा ये सेकंड लास्ट या लास्ट रिव्यू हो, और मैं अगर नहीं मिलता हूँ आपको तो टीवी पे मिलूंगा। आप लोग मुझे अपनी दुआओं में याद रखना, अपनी मम्मी को बोलना कि बहुत सारा प्यार दे। आप लोग वोट करना, अगर आप वोट कर सकते हैं, आपके पास फैसिलिटी है, Voot पे जाके वोट करना, और कोशिश करना कि मैं आप लोगों के साथ जुड़ा रहूँ, अंदर भी और बाहर भी। Take care, please do support, love you guys. Manu Punjabi. दिल में मैं किसी के लिए भी कोई अच्छा बुरा मैल लेकर के नहीं जा रहा, पर मैं शो के लिए लॉयल हूँ। इस प्रॉपर्टी से मैं कुछ बना हूँ तो मैं चाहता हूँ कि लोग भी इसके लिए कुछ करें, कंटिन्यूटी दिखाएं। मैं अंदर जाके लोगों को यही समझाऊंगा। Take care, manu punjabi.